चलिए एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। तो यहाँ पे हम पिछले क्वेश्चन को, जैसा मैंने आपको सीडी को बताया, तो क्लस्टर ऑफ डिफरेंशिएशन ये भी मेरे लेक्चर्स में अवेलेबल था। सेल के सरफेस पे होते हैं क्योंकि वो उनकी आइडेंटिटी होते हैं, क्योंकि हमने आपको बताया था कि C D three, C D four, C D eight, C D sixteen इस तरीके से इम्यूनोलॉजी में होता है। तो वो एक सेल्स की आइडेंटिटी होती है और सेल की सरफेस पे पाया जाता है। तो ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन मैं कहूँगा, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। मैं इसको स्टार के काउंट में करूँगा, ठीक है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था, जिन लोगों ने लेक्चर्स देखे थे वो आराम से क्वेश्चन किए होंगे। इसके अलावा यहाँ पे ligand of the T L R three का रिसेप्टर क्या होता है, ठीक है, ये भी मैंने आपको एक पूरा सेपरेट वीडियो मैंने अपलोड किया था एग्जाम से पहले, केवल और केवल जिसमें मैंने टॉल लाइक रिसेप्टर्स के बारे में बात किया था। तो कॉमन सी बात है, अगर आप यहाँ पे मैंने रटाया भी था कि फ्लैजलिन में एफ उठाइएगा और 5 से जोड़ दीजिएगा, एफ और 5, तो जो आपका टी एल आर फाइव होता है वो फ्लैजलिन के लिए होता है, तो ये ऑप्शन कट गया। लाइपोपॉलीसेकेराइड जो होते हैं ये आपका ग्राम निगेटिव हो गया, यानी कि आपका ये टी एल आर फोर से रिलेशन हो गया। तो एक जो आपका टी एल आर थ्री और लाइपोपेप्टाइड ऐसा कुछ होगा नहीं, तो जो इसका करेक्ट आंसर बनेगा वो आपका डबल स्टैंडर्ड आर एन ए बनेगा। तो ये भी मेरे ही, ही प-, पढ़ाए हुए क्वेश्चन से आपको मिल गया था आसानी के साथ। जिन लोगों ने इसको किया वो बहुत ही, ही अच्छा यहाँ पे आपको नंबर देकर गया। फिर एक क्वेश्चन थोड़ा सा इन्होंने मतलब मॉडिफाई करके पूछा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा, मैं भी इसको स्टार स्टार में काउंट करूंगा, ठीक है। अब इन्होंने पूछा क्या था, थोड़ा सा भाई बुद्धि लगानी पड़ेगी ऐसी चीजों में कि आपको डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे भी नहीं है कि मिलते जाएंगे। भाई आप जेआरएफ का पेपर दे रहे हैं तो कुछ तो आपको दिमाग लगाना ही पड़ेगा, ठीक है। और हर चीजें आपको कोई भी मास्टर, कोई भी टीचर, कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट नहीं बता सकती है, कुछ चीजें आपको वहां पे इंस्टेंट आपको सोच के आंसर करना होगा। तो यहाँ पे पूछा गया मॉलिक्यूलर मास ऑफ आईजीजी का दिया गया 150 केडीए, एंटीजन एंटीबॉडी का जब कॉम्प्लेक्स बनता है तब क्या हो जाता है, ये 300 केडीए का हो जाता है। तो एंटीजन का मॉलिक्यूलर मास क्या है, तो सिंपल सी बात है कि पहले 150 था, अब 300 हो गया, तो क्या करो 300 में से 150 घटा दो, 150 हो गया। लेकिन क्या करना है कि जब ये एंटीजन बाइंड किया है तो एंटीबॉडी क्या होता है, मैंने क्या बताया, एंटीबॉडी आपका वाई शेप्ड होता है, यहाँ पर दो एंटीजन बाइंडिंग साइट्स होती हैं, तो यानी कि जब दो एंटीजन बाइंडिंग साइट है तो वो इक्वली बाइंड किया होगा, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं कह सकते कि वो इक्वली बाइंड किया होगा, बट फिर भी हम एक आइडियल कंडीशन में हम इसको इक्वल ही मानेंगे, ठीक है। तो 150 को क्या करिए, 2 से डिवाइड कर दीजिए, ये आपका 75 हो गया, ठीक है। बस इसकी दो एंटीजन बाइंडिंग साइट्स होती हैं, तो ये आपका क्या हो गया, 75 के डी ए आ गया आंसर। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा था, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। Which of the following, which of the following mechanism allow complete absorption of glucose from the intestinal lumen into the cytosol of enterocyte, ठीक है। तो इसको हम कैसे देखेंगे, अब यहाँ पर जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि ग्लूकोज का एब्जॉर्प्शन, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, अगर आपने बायोमेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट अगर आपने पढ़ा होगा तो ये बहुत ही आसानी से आप कर सकते थे। तो सबसे पहली बात यहाँ पे ग्लूकोज के ट्रांसपोर्ट के लिए मैंने जब आपको थोड़ा सा मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है, तो वहां पे मैंने आपको ग्लूट के ट्रांसपोर्टर के नंबर बताए थे कि आपको कौन-कौन से याद रखने हैं, ग्लूट 1, 1, 2, 3, 4, 5, इस तरीके से मैंने आपको बताया था।
शायद आईसीएमआर के पेपर को जब हम एक सॉल्व कर रहे थे 2019 वाले, वहां पे इसका जिक्र आया था। तो ग्लूट फाइव जो होता है ये आपका फ्रक्टोज के लिए होता है, ठीक है, फ्रक्टोज ट्रांसपोर्ट के लिए ग्लूट फाइव होता है, तो ग्लूट फाइव ऑप्शन नहीं होगा, पहला तो ये कट गया। दूसरा, ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट कभी सिंपल डिफ्यूजन के माध्यम से नहीं होता है, तो ये नहीं होगा, ठीक है। फिर इसके बाद आपका क्या होगा, सोडियम ग्लूकोज का ट्रांसपोर्टर यहाँ पे होता है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। सोडियम चैनल्स नहीं होंगे और para cellular uptake via gap junction ये नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर बनेगा ये आपका सोडियम ग्लूकोज को ट्रांसपोर्टर बनेगा। ग्लूट फाइव पे आपको नहीं जाना है क्योंकि ग्लूट फाइव तो ग्लूकोज के लिए है ही नहीं, ग्लूट फाइव आपका फ्रक्टोज के लिए है। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर आपसे एक और पूछा गया, ये मैंने आपको हर बार लटाया, एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन, एंजाइम और सबस्ट्रेट हो, कोई भी चीज़ मैंने आपको बताया। मैंने आपको क्या बताया था कि सारी चीज़ों में नॉन कोवेलेंट का ही रोल होता है, कोवेलेंट नहीं इन्वॉल्व होता है। तो all type of the chemical forces are involve in the antigen antibody reaction except, तो यहाँ पे क्या होगा, कोवेलेंट बॉन्ड नहीं होता है, ठीक है। तो ये आंसर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट दिया था, वहां से पूछा गया। फिर प्रीडोमिनेंट एंटीबॉडी सीरम में कौन सी होती है, ये आपका आईजीजी होता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। गमदे मैंने आपको रटाया था, ठीक है, ये याद रखिएगा, सबसे ज्यादा जो होता है वो आपका जी होता है। फिर which of the following method can not be used to determine the three dimensional structure of the protein, ये भी बहुत मतलब दुनियादारी अगर आपको नहीं पता है, मैं मानता हूं अगर आपको एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी नहीं पता है, न्यूक्लियर नहीं पता है, क्रायो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी नहीं पता है, तो भी आप कैसे देख सकते थे। तो जब भी अगर आप प्रोटीन पढ़ के गए होंगे तो प्रोटीन जब भी आप पढ़ते हैं वहां पे आप रामाचंद्रन प्लॉट पढ़ते हैं, जहां पे आप फाई एंगल पढ़ते हैं और साई एंगल पढ़ते हैं। तो ये इन्होंने एंगल की बात की थी और वहां पे कोई थ्री डी स्ट्रक्चर का बात ही नहीं हुआ था उस पूरे जब आप एक्सप्लेनेशन को रीड करेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो आपका रामाचंद्रन प्लॉट होगा। फिर ये आपका क्वेश्चन पूछा गया, during the, during the, during the peak summer and the winter the frog take shelter in deep burrow to protect them from extreme heat and cold, this is called as, तो इसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका हाइबरनेशन और एस्टिवेशन होता है। बस यहाँ पे कंफ्यूजन यही थी कि हाइबरनेशन किसको कहते हैं और एस्टिवेशन किसको कहते हैं। तो जो बच्चे इसको जानते हैं वो आसानी से कर सकते थे। समर स्लीप को एस्टिवेशन बोलते हैं, विंटर स्लीप को हाइबरनेशन बोलते हैं। तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट था जो कि आसान क्वेश्चन था जिसको आप कर सकते थे। इसके अलावा ये क्वेश्चन भी मेरा रटाया हुआ क्वेश्चन था, जिन बच्चों ने इसको फॉलो किया था, जो आप यूरिया साइकिल के लेक्चर को जाइएगा। इसके अलावा जब मैंने क्वेश्चंस को आपके पी वाई क्यू सॉल्व कराए थे तो मैंने आपको इंसेक्ट पढ़ाया था, ठीक है। वहां से आप कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन डराइव्ड हुआ। मैंने आपको ट्रिक दिया था कि कौन से एनिमल आपके यूरिकोटेलिक होते हैं, तो मैंने आपको आरबीआई बताया था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से आपको लर्न कराया था। तो बी से बर्ड, आई से इंसेक्ट और रेप्टाइल यहाँ पे दिया नहीं था, दिया था लेकिन उसके कॉम्बिनेशन मैमल था, तो वो ऑप्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे बर्ड एंड इंसेक्ट हो जाएगा। मतलब आप समझ लीजिए कि ये क्वेश्चन करके आपको मुस्कुरा के आगे बढ़ जाना चाहिए था।
ठीक है। फिर इसके बाद आपका जो क्वेश्चन पूछा गया the factor that lead to the founder effect in the population, तो ये आपका जेनेटिक ड्रिफ्ट होता है। ये मैंने नेक्स्ट पेज पर इसका पूरा एक्सप्लेनेशन लगाया हुआ है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा। जेनेटिक ड्रिफ्ट जो होता है ये बेसिकली जो पूरी कॉन्सेप्ट आती है ये हार्डे विनबर लॉ जब आप पढ़ते हैं तो वहां से आता है। फिर चूंकि हार्डे विनबर लॉ जो था वो कुछ कमियां थी कि वो इन पॉपुलेशंस पे अप्लाई नहीं होता था, उसमें एक जेनेटिक ड्रिफ्ट था और जेनेटिक ड्रिफ्ट का जब भी नाम आए तो स्मॉल पॉपुलेशन याद रखिएगा। मैं इतना बता देता हूँ, बाकी इसको और डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए आपका बॉटल नेक इफेक्ट था और फाउंडर इफेक्ट था, बाकी ये क्या था इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसको पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर दिया गया है वो आपका जेनेटिक ड्रिफ्ट है, तो ये इसका सही आंसर है, राइट। तो ये एक्सप्लेन मैंने आपको कर दिया है। इसके बाद आपसे इम्यूनोलॉजी का एक क्वेश्चन जितना मैंने पढ़ाया वही क्वेश्चन आपसे पूछा गया, ठीक है। The germinal centre of the lymph node and spleen perform which of the following function. तो सिंपल सी बात थी, मैंने क्या बताया था, ये आपके स्प्लीन एंड लिम्फ नोड जो होते हैं ये आपके सेकेंडरी क्या होते हैं, लिम्फॉइड ऑर्गन होते हैं। प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन जो होते हैं वहां पे मतलब क्या होता है, उनको वो किया जाता है, मैच्योर किया जाता है, उनका डेवलपमेंट होता है। लेकिन सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन जो होते हैं वहां पे एंटीजन से इनकाउंटर होता है, यही तो बात था। तो these are the site of antigenic stimulation for mature B cells, ये इसका करेक्ट आंसर है। बाकी आप यहाँ पे हिमेटोपोइसिस तो नहीं होता है, क्योंकि तो, तो अगर आप हिमेटोपोइसिस पे जाते हैं तो आरबीसी का फॉर्मेशन रेड बोन मैरो में होता है, तो वो नहीं होगा क्योंकि वो तो प्राइमरी ऑर्गन हो गया, ठीक है। तो ये आपका गलत ऑप्शन हो गया। Function in the removal of the damage erythrocyte from the circulation, ये भी नहीं होगा क्योंकि अगर रिमूव ही करने का काम है तो केवल और केवल स्प्लीन करता है, लिम्फ नोड नहीं करता है। And support the development of immature B and T cells, तो ये आपका जो डेवलपमेंट होता है तो वो डिफरेंट ऑर्गन यानी कि बोन मैरो एंड थाइमस में होता है, ठीक है। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था और आसान तो मैं नहीं कहूँगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन उनके लिए था कि जो लेक्चर्स देख कर गए थे, जिनका इम्यूनोलॉजी पे कमांड था, ठीक है। तो जिन बच्चों ने मेरे लेक्चर्स को देखा होगा वो डेफिनेटली ये क्वेश्चन किया होगा, और आपको डाउट भी है तो आप जाके एक बार इम्यूनोलॉजी के लेक्चर्स देखिएगा, और वहां पे मैंने इस चीज को आराम से एक्सप्लेन किया था, जिनको सभी बच्चों को क्लियर हो गया होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ई कोलाई जो होता है उसको पॉल्यूशन इंडिकेटर कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? तो चूंकि क्या होता है कि इसके जो फीकल मैटर जो होता है वो इसका इंडिकेट करता है वाटर पोल्यूशन को by the faecal matter. Annelida जैसे इसके अलावा और भी याद रख लीजिएगा, जैसे आपका ट्यूबीफेक्स होता है, चिरोनोमोस लार्वा जो होते हैं वो पोल्यूटेड वाटर को इंडिकेट करते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका फीकल मैटर होगा, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। और डायरेक्टली जितना ज्यादा फीकल मैटर होता है उतना ज्यादा जो होता है आप उसको देख सकते हैं। तो ये आपको पोल्यूशन के चैप्टर में बहुत ही आसानी से ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। और आगे के लिए याद रखिएगा ट्यूबीफेक्स का नाम याद रखिएगा, चिरोनोमोस लार्वा याद रखिएगा।
फिर आपका नाइट्रोजन साइकिल, यहाँ से भी मैंने आपको बोला था पढ़ के जाइएगा, नाइट्रोजन साइकिल से भी क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया। Certain bacteria living in the soil convert nitrate into nitrite and then free nitrogen जब रिलीज हो जाता है तो ऐसे बैक्टीरिया को क्या बोलते हैं? तो उसमें चार स्टेप होते थे, नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रिफिकेशन, इस तरीके से। जो लास्ट स्टेप होता है वो आपका डी नाइट्रिफिकेशन होता है और यहाँ पे फ्री नाइट्रोजन रिलीज कर दी जाती है। और ये बैक्टीरिया याद रखिएगा Pseudomonas denitrification and Thiobacillus denitrification, ठीक है। तो ये जो आपका आंसर बनेगा वो आपका डी नाइट्रिफिकेशन बनेगा। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था। फिर आपका इवोल्यूशन से क्वेश्चन पूछा गया, the prebiotic atmosphere of the earth was reducing nature. ये जब आप इवोल्यूशन पढ़ते हैं तो हमारी जो एटमॉस्फेयर थी वो पहले रिड्यूसिंग नेचर की थी, बाद में वहां पे ऑक्सीजन आया था। It was transform into an oxidising atmosphere present due to the emergence of. तो जब आप सबसे पहले जो इमर्ज हुए हैं, फोटोसिंथेसिस का जब डेवलपमेंट हुआ है, तो सबसे पहले जो आए हैं जिन्होंने ऑक्सीजन को लेकर आए हैं तो वो आपके ऑक्सीजन रिलीजिंग फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म थे और वो आपके साइनोबैक्टीरिया थे। तो यहाँ पे जिसका करेक्ट आंसर बनेगा वो आपका साइनोबैक्टीरिया बनेगा। एक्सप्लेनेशन यहाँ पे दिया गया है, इसको पढ़ लीजिएगा। फिर आपसे पूछा गया fossils are generally found in, तो जैसे कि आपको बताया था कि फॉसिल्स कहाँ पे पाए जाते हैं, तो ये आपके सेडिमेंट्री रॉक पे होते हैं, ये भी मैंने लगा रखा है। तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है one of the minute fraction of the organism living at any one time are preserved as fossils, most of them in sedimentary rocks. तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद ये क्वेश्चन भी मैंने आपको बता दिया था, जिन लोगों ने मेरे लेक्चर्स को फॉलो किया था, ये आप देख सकते हैं वायरस, वायराइड का जो मैंने चैप्टर बताया था और प्रायॉन्स, मतलब इसी के लेक्चर में आपको मिल जाएगा। मैंने बोला था कि लाइकेन के बारे में आपको केवल इतना याद रखना है कि ये पोल्यूशन के इंडिकेटर होते हैं। तो which of the following use as atmospheric pollution indicator, तो ये आपका लाइकेन हो जाएगा। बट मैंने आपको ये भी बताया था कि बेसिकली ये सल्फर डाइऑक्साइड के इंडिकेटर होते हैं, तो हालांकि ये उतना डीप नहीं गए, बट आगे से याद रखिएगा कि किसके इंडिकेटर है, तो ये SO2 के इंडिकेटर है, जो आपसे नेक्स्ट टाइम एग्जाम में पूछा जा सकता है। और डिट्टो मेरे पढ़ाए हुए क्वेश्चंस यहाँ पे आपको देखने को मिले। अब हम यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस को देख लेते हैं। क्रैंज एनाटॉमी, ये भी आपका बेसिक क्वेश्चन था। सी फोर पाथवे जब आप प्लांट्स में पढ़ते हैं तो वहाँ पे फीचर्स था, क्रैंज एनाटॉमी देखने को मिलती थी। किसमें देखने को मिलती थी? लीफ में देखने को मिलती थी, और इसमें तो कोई कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए, ठीक है। फिर इसके बाद which one of the following is the example of the homology, ये भी मैंने आपको बताया था, एच डी ए सी करके कि डाइवर्जेंट इवोल्यूशन, कन्वर्जेंट इवोल्यूशन, थोड़ा ट्रिक मैंने बताया था। और उस टाइम पर मैंने इतने एग्जाम्पल मैंने आपको बताए थे, अगर आप वापस से जाके मेरे लेक्चर को देखोगे तो eye of the octopus, wing of the butterfly, flipper of penguin, ये चीजें मैंने वहां पे बताई थी, ठीक है। तो होमोलॉगी में क्या होता है कि स्ट्रक्चर यहाँ पे मैंने लगा दिया है कि ये प्लांट में भी देखने को मिलता है, उसका जो एग्जांपल है वो thorn of bougainvillea and tendril of cucurbita, तो ये आप यहाँ से ट्रेस कर सकते थे, ठीक है। तो होमोलॉगस ऑर्गन हो गया, एनालॉगस ऑर्गन से भी क्वेश्चन पूछे गए, आगे से इसको डिटेल में याद रखिएगा, ठीक है। तो इसमें भी क्वेश्चंस में कोई कमी नहीं है। फिर इसके बाद आपसे पूछा गया hormone responsible for growth in the root in propagation. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, जब भी आप बेसिक टिश्यू कल्चर पढ़ते हैं, ठीक है, टिश्यू कल्चर जो भी आप बेसिक पढ़ते हैं तो वहां पे रूट का फॉर्मेशन होगा या शूट का फॉर्मेशन होगा। अगर आप इतना भी नहीं जानते हैं तो अगर आपने अगर आपने मतलब एग्रोबैक्टीरियम भी पढ़ा होगा तो भी वहां से आप ट्रेस कर सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पर रूट के फॉर्मेशन के लिए ऑक्सिन हार्मोन होता है, शूट के फॉर्मेशन के लिए साइटोकाइनिन होता है, और जब इनका लेवल बराबर हो जाता है तो कैलस का फॉर्मेशन होता है। यही बेसिक कॉन्सेप्ट था। तो रूट आपसे पूछा था तो यहाँ पे आपको ऑक्सिन आपको यहाँ पे टिक करना था, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं था। फिर इस क्वेश्चन को लेकर भी बच्चों में डाउट्स बने हुए हैं, which of the following reproduce sexually once in its life cycle. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो टोमेटो होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर इसमें बनाना होगा, तो भैया बनाना में बात सही है कि वो ओनली वंस करता है, बट वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं करता है। बनाना आपका एक पार्थिनोकार्पिक फ्रूट है, जाके इसको देखिएगा, ठीक है। पार्थिनोकार्पिक फ्रूट्स होते हैं, ऐसे फ्रूट्स होते हैं जहाँ पे फर्टिलाइजेशन नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि इनमें सीड, ओवरी ये सारी चीजें नहीं देखने को मिलती है, सीड नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये इस वजह से अगर यहाँ पे इन्होंने एसेक्सुअली पूछा होता तब ये बनाना होता, लेकिन चूंकि इन्होंने यहाँ पे सेक्सुअली पूछा है तो इस वजह से बनाना ऑप्शन नहीं होगा और रिमेनिंग तो होंगे ही नहीं, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो आपका क्या बनेगा, आपका टोमेटो बनेगा। फिर ये क्वेश्चन भी मैंने जब आपको लास्ट में सेरीकल्चर, एपीकल्चर पढ़ाया था, ठीक है, जिन बच्चों ने इसको सीरियसली देखा वो तो डिट्टो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा था। ये मैंने उस वीडियो को मैं अब थोड़ा सा मैं अब नहीं लगा पाया हूँ, ठीक है। उस वीडियो में जाके आप देखिएगा पर्टिकुलर जहाँ पे ये फिगर आया हुआ होगा वहां पे रुकिएगा, ठीक है। और वहां पे जैसे ही एराइसिन आया था, कभी-कभी होता है कि आपकी वाड़ी में सरस्वती जी का वास हो जाता है, तो वहां पे मैंने इसको अ, मतलब ऐसे ही मैंने रेड कलर से इसको अंडरलाइन किया और मैंने बोला कि एराइसिन याद रखिएगा, हो सकता है इस बार आपसे पूछ ले, और वो चीजें सही तौर पे भी घटित हुई। आपसे पूछा गया which one of the following is the breed of the cattle, और इसका जो करेक्ट आंसर था वो आपका एराइस, आयरसिर था, ठीक है। बाकी ये पार्ट को मैंने डिटेल में कवर किया था, ठीक है। कैटल की जो स्पीसीज थी आपकी जर्सी आ चुका था, हॉलिस्टिन फ्रेसन आ चुका था, ये आ चुका था। अब ब्राउन इसका नंबर नेक्स्ट टाइम में भी आ जाए, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, डिट्टो क्वेश्चन था, जाके देख लीजिएगा, यही फिगर मैंने लगाया था और यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया। और जब इसी पार्ट को मैंने कवर किया था तो वहां पर भी मैंने आपको फ्रेश वाटर और मरीन फिशेस बताई थी, जब मैंने आपको पिस्सी कल्चर बताया था, ठीक है। और मैंने आपको हिल्सा पे हाईलाइट किया था कि कुछ भी नाम भूल जाना, लेकिन हिल्सा याद रखना कि हिल्सा जो होती है वो आपकी मैरीन फिश होती है, ठीक है। और यहाँ पे डिट्टो क्वेश्चन पूछा गया, तो दो क्वेश्चन तो जो कि मतलब एकदम डिट्टो मेरे ही पढ़ाए हुए, मेरे ही कंटेंट से क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। तो निश्चित तौर पे जिन लोगों ने इसको सीरियसली देखा, समझा, वो मतलब मुस्कुराए होंगे एग्जाम टाइम में ऐसे क्वेश्चंस को देखकर। तो मरीन फिश जो होती है वो आपकी हिल्सा होती है, बाकी डिफरेंट फिशेस और इनके एग्जाम्पल रटे हुए हैं, लिखे हुए हैं। आज से अभी से इसी क्षण से इसका स्क्रीनशॉट लेकर अगर आप बिगिनर्स हैं तो नेक्स्ट आईसीएमआर के लिए इसको रोज जो है वो रिकॉल करना शुरू कर दीजिए। बाकी बहुत सारी बातें मैंने वहां पे बताई थी, टैटोनिम्स मैंने बताया था कि जब जीनस और स्पीसीज का नाम सेम होता है तब इसको हम टैटोनिम्स बोलते हैं। तो ये सारी चीजें के आने की संभावनाएं बनी हुई हैं जो कि नेक्स्ट टाइम आपसे पूछा जा सकता है। फिर इसके बाद एक क्वेश्चन जो आपसे और पूछा गया, दुनियादारी भी अगर आपको नहीं पता है, मैं बोलता हूँ कि आपको रिप्रोडक्टिव बायोलॉजी आपको पढ़ना चाहिए, बिल्कुल पढ़ना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वहां से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अगर आपने नहीं भी पढ़ा और फिर वही बात आती है, अगर आपने पुराने पेपर को सॉल्व किया तो ये जो क्वेश्चन है ये आपका डीबीटी 2019 का क्वेश्चन है, बस उसी को घुमा के पूछा गया। यहाँ पे पूछा गया था कि which one of the following contribute the development of the reproductive tract in the male foetus. तो मेल बनाने के लिए क्या होता है, एक्चुअली में सिंपल सा लॉजिक ये होता है कि आपकी दो डक्ट्स होती हैं डेवलपमेंटल बायोलॉजी जब आप पढ़ते हैं, आपकी एक मुलेरियन होती है और आपकी एक वुल्फियन होती है। तो मुलेरियन डक्ट जो होती है वो फीमेल्स में मतलब रहती है और वो फैलोपियन ट्यूब, यूट्रस ये सब बनाती है और मीजोडर्मल ओरिजिन होती है, इसको भी याद रखिएगा, राइट। वुल्फियन डक्ट हमारे में होती है, तो चूंकि अगर मेल बनना है, होती दोनों में है। जब आप डेवलपमेंटल बायोलॉजी पढ़ते हैं तो इनिशियल एम्ब्रियोनिक स्टेज पे दोनों होती है, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं तो चूंकि आपको अगर मेल की तरफ जाना है तो आपने मुलेरियन डक्ट को खत्म कर देना है। तो अगर आपको मुलेरियन डक्ट को खत्म करना है तो ऐसे सब्सटेंस या ऐसे हार्मोन, ऐसी चीजें रिलीज करनी है या ऐसे प्रोटीन रिलीज करने हैं जो इसका क्या कर सके बच्चों, डिग्रेडेशन कर सके। तो उसको हम क्या बोलेंगे, एंटी मुलेरियन हार्मोन बोलेंगे। तो कभी भी आपसे इतना चीजें पढ़ के जाओगे तो सीधा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा कि मुलेरियन किसमें है, वुल्फियन किसमें है, तो आपसे घुमा के ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। वही क्वेश्चन यहाँ पे भी आपसे पूछा गया। अगर आपने एंटी मुलेरियन उस समय देखा होता या इसके बारे में सर्च किया होता तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि male reproductive tract develop from, तो ये जो होती है चूंकि मुलेरियन हमारे में डिजनरेट हो जाती है तो हमारे में वुल्फियन डक्ट होता है। बाकी डिटेल एक्सप्लेनेशन यहाँ लगा हुआ है, आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिर आपसे पूछा गया which of the following is the glycoprotein layer surrounding oocyte. तो ये भी आप जब पढ़ते हैं तो यहाँ पे जो होती है सेकेंडरी oocyte में जो आपकी जोना पेलुसिडा पाई जाती है, इसकी जो ग्लाइकोप्रोटीन, मैंने आपको हर बार बताया था कि कोई भी चीज होगा उसमें जो बेसिकली जो आपकी चीजें होती हैं वो ग्लाइकोप्रोटीन होती है, यहाँ पर भी काम आया। तो जो लेयर होती है ये आपका जोना पेलुसिडा होता है। ये क्वेश्चन भी आपको करना चाहिए था। क्यों करना चाहिए था? क्योंकि जब आप इस एग के पूरे स्ट्रक्चर को पढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको जोना पेलुसिडा देखने को मिलता है और आपको कोरोना रेडिएटा देखने को मिलता है। इत्तेफाक से इन्होंने कोरोना रेडिएटा तो ऑप्शन में दिया ही नहीं भाई। तो अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ाई किया होगा, जोना पेलुसिडा अगर आपको याद आता तो आपको ये कॉन्सेप्ट लगाना चाहिए था, ठीक है। तो जोना पेलुसिडा इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इस क्वेश्चन को चैलेंज वैलेंज करने के चक्कर में मत जाइएगा।
फिर एक क्वेश्चन ये थोड़ा सा था जिसको मैंने कवर नहीं किया और थोड़ा सा ये इंफॉर्मेटिव चीजें हैं। तो सेबेशियस ग्लैंड सिक्रीट करती हैं which mode of the secretion, तो ये मैंने लगा रखा है। बेसिकली आपकी हेट्रोक्राइन ग्लैंड किसको कहते हैं, जो एक्सो एंडो दोनों को करती हैं। पैनक्रियाज मैंने इसका एग्जाम्पल बता रखा है, गोनेट्स होती हैं। बाकी सिक्रीशन के आधार पर तीन तरीके की ग्लैंड होती हैं, holocrine, merocrine, apocrine. Next time इसको पढ़ लीजिएगा, इसके सारे एक्सप्लेनेशन, सारे एग्जाम्पल याद रखिएगा। तो जो आपका होलोक्राइन क्या होता है कि जब ग्लैंड का सिक्रीशन हुआ, शॉर्ट में समझ लीजिए कि सारी होल सेल निकल गई, मतलब जो आपका प्रोडक्शन, प्रोडक्ट ऑफ सिक्रीशन था वो सेड हो गया और सारा मतलब पूरी कंटेंट बाहर आ गया, ठीक है। और मीरो एपोक्राइन में क्या होता है कि उसका एपिकल पोर्शन बाहर आया, और मीरोक्राइन में क्या होता है कि उसमें सिंपल डिफ्यूजन के माध्यम से आया। तो इसका जो करेक्ट आंसर बनेगा ये आपका होलोक्राइन बनेगा, ठीक है। तो ये यहाँ तक मैंने कवर कर दिया है। ये आपके जितने भी आईसीएमआर के सेक्शन बी के क्वेश्चन थे वो यहाँ पे कवर हो गए हैं, ठीक है। तो बाकी जो सेक्शन ए के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है, ठीक है, वो आपको इवनिंग तक मिल जाएगा। सेक्शन ए के भी जो थोड़े बहुत क्वेश्चन है जिसको मैं डिस्कस करूंगा। बाकी जितना मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है, जितना मैंने आपको कॉमन सेंस से बताया है, ठीक है, अभी तक चाहे आप काउंट कर लीजिएगा, बाकी इसके बारे में हम अलग पहलू पर आएंगे, बट आराम से मोर देन 60 टू 62, ये मैं गिरे से गिरे हालत में बता रहा हूँ कि इतने क्वेश्चंस करने बनते थे। बाकी हम इसको काउंट करेंगे और उसी के अकॉर्डिंग हम इसके कट ऑफ को प्रिडिक्ट करेंगे। तो आराम से जो मैं बोलता हूँ कि आप 65 क्वेश्चन अपनी बेसिक नॉलेज से निकाल सकते थे, तो वो यहाँ पे आराम से आपका निकल रहा है, ठीक है। तो ये इंफॉर्मेशन आपके लिए हो गई है। बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.